क्या आपका कमरा गंदा है? अरे नो फिया में गोरवेजियर! आज मैं आपके ले लाए हूँ बहुत ही खास चीज़! यह देखिए! यह है आर्ट इटाइक का एक सूपर स्टोरेज ट्रॉक! इसमें आप अपनी सारी आर्ट इटाइक की चीज़ें और कलाकृतियां रग सकते हैं! देखिए! इसमें है मेरी सारी क्लिकर और इस छोटे वाले में हैं मेरी सारी पैंसिल्स! इससे बनाना काफी आसान है! चाहते हैं मनाना? तो इससे बनाने के लिए आपको चाहिए दो कार्ट बूट की डिब्बे! एक बड़ा और एक छोटा! है ना कमाल? तो चलिए! मेरे साथ कदम से कदम बढ़ाए! मेरा मतलब है हाथ से हाथ चलाइए! डिब्बों में जो बंध होने वाली चार पटियां होती हैं उनमें से अंदरूनी दो पटियों को काट लें! उसके बाद डिब्बे कुछ ऐसे दिखेंगे! फिर डिब्बे के निचले सता को मस्बूत करने के लिए उसे टेप से चिपका दें! कुछ ऐसे! चोटे डिब्बे के एक साइड को अच्छी तरह से गम लगाकर बड़े डिब्बे को चिपका लें ताकि सही आकार मिले! चोटे डिब्बे में होगा ड्राइवर और बड़ा डिब्बा होगा ट्रक जिसमें होगा आपका सामान! पर दोस्तों अगर ये ट्रक है तो आपको नहीं लगता इसमें किसी चीज की कमी है जी हाँ एक ऐसी चीज जिसने इतिहास को बदल कर रख दिया पाईए तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं एक काटबूर्ट पर दो अलग साइस के बोल या कटोरिया लेकर पैंसिल से दो गोले बना लें ऐसे बड़े गोला कार बनेंगे ट्रक के पिछने पाईए और छोटे गोल होंगे ट्रक के आगे के पाईए अब इने काट लें पईयों को ट्रक के साइड्स में चिपका दें कुछ इस तरह इसे बनाना बहुत ही आसान है ये देखिए ये है ड्राइवर के पैठनी के जगा ये है ट्रक का कंटेनर और यहां पेहं उसके पईये अब क्या करना है? अरे दोस्तों और क्या? अब करेंगे इसमें रंग पहले पैंसिल से सारी चीज़े बना लें ट्रक के आगी का काँच बनाने के लिए रूलर का इस्तमाल करें इस तरह ट्रक के आगी का हिस्सा बना ले फिर दरुआजे की खिड़किया बना ले छोटे डिपे को नीला रंग लगा दें सिल्वर रंग लगा रहा हूं देखिये रंग करने के बाद ये ट्रक कितना गजब का लग रहा है मैंने सामने वाली और साइड वाली खिड़कियों दिया है नीला रंग ताकि लगे एकदम कांच जैसा और पूरे ट्रक में बनाई है पर्मनेन मारकर से आउटलाइन ताकि ये और भी असली जैसा लगे और इस हेड लाइट का तो देखिये कैसी चमक रही है अब इसमें आपको सारा समान चुरक्षित करना होगा उसके लिए हमने बनाया है ताला इसे बनाना तो बहुत ही आसान है इसे बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ काटबोर्ट के टुकडे इस तरह के इस टुकडे पे मैंने चिपकाए हैं पीछे की तरफ और दो छोटे टुकडे इसे मुझे बीच में एक खांचा मिल गया है तो अब इसे बस अपने टुक पर इस तरह चिपका दीजिए आपको चाहिए एक और टुकडा जो आपके उसके सामने चिपकाएंगे ये तो हो गया अब हमें चाहिए एक आईस क्रीम की डंडी जो इसके बीच से हम डालेंगे देखा और ये हो गया सुरक्षित अब एक इंपोर्टन चीज़ जो आप बताना भूली गया वो ये कि इसमें आपको एक निशानी बनानी पड़ीगी अपनी खुद की मैं तो बनाऊंगा आर्ट अटाक की निशानी ताकि लोगों को पता चले कि इसमें है मेरा आर्ट अटाक का सामान अब ट्रक के लिए आप एक निशानी बनाएं जिसमें अपनी छाप और स्टाइल हो इसे काट बोर्ट पर चिपकाएं ऐसे फिर इसे काट लें इसकी किनारों को मारकर से और गहरा कर दें हमारा समान रखने का ट्रक तयार है इसमें आप अपने नाम की निशानी भी दे सकते हैं तकि पता चले कि इसमें आपका समान है इसमें आपका सारा समान फिर तो आही जाएगा पर मैंने बनाए और कई सारे डिजाइन्स सरा इसको तो देखिए लगता है ना बिल्कुल आइस क्रीम ट्रक जैसा तो दोस्तों आप भी इस तरह के मज़दार ट्रक बनाईए